इंस्टाग्राम पर जैसी आप अपने अकाउंट पर विजिट करतो देन यहां पर आप अपने फोटो पर किलिक करतो तो यहां पर बूस्ट पोस्ट लिकाता है आपको बूस्ट पोस्ट कैसे करने है इसके बेनिफिट क्या है मैं आपको बदाता हूँ अगर आपके फोटो प जवरदस्ति लोगों को दिखाएगा अगर उनको इंट्रेस्ट होआ आपकी फोटो अच्छी लगी तो वो लाइक भी करेगे कमेंट भी करेगे सेर भी करेगे अब देखो अगर आप बुस्ट पोस्ट करते हो उसमें पेसा लगएगा कितना लगएगा और कितने पैसे में कित इसमें यहां पर देखो नीचे लिखा रहा है लन मौर सिंपली जैसे मैं लन मौर पर किलिक करता हूँ तो यहां पर मेरे को मैसेज करने के लिए बोल रहा है मैं मैसेज कर सकता हूँ इसको और अगर यहां पर देखो लन मौर की जगा इंस्टागराम मैसेज की जगा मैं प् भी बता एह और यहां पर इस तरह से sponsored लिखाता है आपको किसी नफ ओलो करका है यह नहीं करका है उसके सामने इस तरह से आपकी फोटु ञाएगी sponsored लिखाएगा और जो बटन आपा लेट करो के वो यहां पर एड हो जाएगा ठीक है इस तरह से आपका household होगा यहां पर आपको एड्स इस तरह के देखो यह sponsored यह यह नहीं चलेगा कैसे चलेगा कैसा एड आईगा वो तो पता चल जाएगा बठ उससे पहले बता जबता जाएगा आपको boost बूस्ट पोस्ट में पेसे लगाना है यह नहीं लगाना है देखो अगर आप एक मिडल क्लास फैमिली से हो मैं आपको एकदम मना करूँगा आपको यही सजिसन दूँगा कि आप बूस्ट पोस्ट में एक रूपिया भी ना लगाए जैनवन वर्क करें सेकिन अगर आप एक क defense कि अगर अपने फोट को पर यह ना लिए टि करें बह्तिक तो इसके अलवा इसका जो यूज किया जाता है वही लोक करते जो अपने ब्रेंड का या अपने बिजीनिस का पर्मोश करते उन्हीं के लिए तो ये बहुत अच्छह है विकोज इससे जदा频च मिल जाती है जदा इंपरेशन मिलता है जदे लोगों तक उनका जो बिजनिस है उनका जो बरेंड है पहुंच पाता है इस तरह से अगर आपका ब्रेंड है आप देख लो ठीक है इस तरह से इसका यूज होता है अब यहाँ पर गैज हम आगे हैं अपने इंस्टाग्राम एकाउट में यहाँ पर आपको जो भी पोस्ट बूस्ट करने है तो यहाँ पर देखो बूस्ट बटन आता है सिंपली आप इस पर किलिक कर दीजिए और इस पर किलिक करने से पेले बता देता हूँ आपको बूस्ट पोस्ट इन फ्यूचर इधर उदर एड़ हो सकता है यह बटन इधर उदर कहीं पर भी एड़ हो सकता है या फिर आपको ठीडोट के अंदर यहाँ पर देखनों को मिलेगा जहाँ पर भी मिलेगा अंदर का जो मैठेड होगा वो सैम होगा इन फ्यूचर भी ठीक है बस बूस्ट पोस्ट बटन इधर उधर एड़ हो सकते हैं यह मैं आपको बता रहा हूँ बूस्ट पोस्ट पर आपको किलिक कर देने हैं इसके अंदर आपको पैमिट करना होता है काफी लोग पैमिट में कंफ्यूज हो जाते हैं उनसे पैमिट सेही नहीं होता है लेकिन मैं आपको बता देता हूँ पैमिट करने के दो मैथअद लोग चाहँ चाहसे करोग बूस्ट पोस्ट क के अंदर करना करना पर और करनaging तो कैसे करोगे बुस्ट पोस्ट के अंदर पैमिट एड बता दूंगा डॉंट वरी, simply आपको अपने अकाउंट पर विजिट करके ठी डॉट में जाने, then यहाँ पर आपको setting and privacy में आ जाने, then यहाँ पर आपको creator tools and controls पर किलिक कर देने, यहाँ पर आपको add permits का option आ रहे है, simply इस पर आपको किलिक कर देने, जैसे ही मैं add permits पर किलिक करता हूँ, तो simply permit methods पर आपको किलिक कर देने, अगर आपने already इसमें कोई try action एड कर रखा है, तो यह आपका billing दिखा देता है, your account यह बना हुआ है, मैंने देखो, 70 रुपे, अभी भी मेरे Instagram permit method में add है, 70 रुपे, मैंने ज्यादे किया था, adds run कर आया था, story में, हाँ, आपको बता देता हूँ, अगर आपको अपनी story पर भी adds चलाना है, story boost करना है, यह वाली वीडियो देख लेना, नीचे description में मिल जाएगी, बट इसमें हम आपको boost post करना सिखाऊंगा, तो यहाँ पर हमें और payment add करना है, तो सबसे पहले अगर आप first time यहाँ पर आतो, देखो यह तो मैंने add funds मैंने पहले ही अपना method लगा रखा है, तो यहाँ पर आपको add permit method पर किलिक करना है, जैसी आप यहाँ पर किलिक करता हूँ, यहाँ पर आपके सामने multiple permit method option आ जाते है, आपके पास जो भी available है, UPI, Paytm, Net Banking, कोई भी आप select कर लीजिए, for example मैं यहाँ पर Paytm select कर लेता हूँ, आप बोलोगे यार मैं तो Google पे चलाता हूँ, phone पे चलाता हूँ, उसका कैसे होगा, अगर आप वो सब करना चातो हो, उन सब से करना चातो, UPI पर किलिक कीजिए, then next कर दीजिए, अब देखिए, इसमें क्या होता है, इसमें scene यह होता है, आपको अपनी UPI ID देनी पड़ेगी इसमें, UPI ID क्या होती है, आपको पता है, phone pay में जाओ अंदर, उसमें मिल जाएगी, अपने profile पे विजिट करो, वो ऐसे work करती है, देखो, आपका phone number होगा, add the rate phone pay, paytm की है, आपका phone number है, उसमें add the rate paytm, इस तरह से होती है, आपकी UPI ID, आप phone pay में, paytm में, google pay में जाके देखो, मिल जाएगी, don't worry, ठीक है, मैं यहाँ पर जो permit करने वाला हूँ, वो खाली paytm से करने वाला हूँ, simply paytm पर, यहाँ पर debit card भी है, net banking भी है, जो आपको सही लगे, को आपको अपने पास लगने है, जो OTP वेगर आएगे, वो फिल करते रहेना है, और details वेगरा देते रहेना है, अब यहाँ पर आप कितना add करने चाहते हो, मेरे पास 70 रुपे तो है, मैं इसमें 130 रुपे add कर रहा हूँ, देखो आपको नहीं पता, boost post में कितना पैसा लगता है, मेरे को पता है, बट मैं आपको आगे list देखा दूँगा, आपको पता चल जाएगा, अभी मैं अपने idea से कर रहा हूँ, आपको कितना add करने है, आगे आपको वीडियो में पता चल जाएगा, अभी आप add मत करना, ठीक है, अब देखते हैं, यहाँ पर यह हमारे से आगे, क्या-क्या information लेगा, simply please wait, तो यहाँ पर आपको अपना paytm नमबर दे देना है, तो यहाँ पर मैंने अपना paytm नमबर दे दिया है, then यहाँ पर proceed securely, अब आपको एक OTP आएगा, OTP यहाँ पर मैं paste कर देता हूँ, simply यहाँ पर मैंने यह OTP पेस्ट किया, then proceed securely कर दिया, then इसके बाद यहाँ पर यह बोल रहा है, कि आप bank से करोगे, यह अपने paytm wallet से, तो simply मैं यहाँ पर bank select कर देता हूँ, then अपना ATM का bank में, जो CVV होता है ना, वो दे देता हूँ, then इसके बाद मैं कर देता हूँ, next अब मेरे को एक OTP आएगा, simply यहाँ पर मैं यह ATM पर redirect कर दिया है, अब मेरे को जो OTP आया है, फिर से वो मेरे को यहाँ पर fill कर देना है, आपर मैंने OTP दे दिया, then confirm कर देता हूँ, simply guys, यहाँ पर हो गया है, हमारा permit successfully processing में चल रहा है, वैसे यहाँ पर successfully 100% लिखाएगा, भाय का experience है, तो यह हो गया, हमारा permit successful, ट्राइक्शन successful होगी, तो यहाँ पर हमारे 70 रुपे थे, और 130 रुपे हमने OOR aid कर दिया है, तो यहाँ पर देखते हैं, अब कितना permit यहाँ पर हमारा aid हो गया, simply guys, यहाँ पर मैं back करता हूँ, मैं आ जाता हूँ, Instagram पर OOR देखते हैं, यहाँ पर हमारा कितना permit हो गया, मैं back करता हूँ, back करता हूँ, फिर से यही पर आता हूँ, तो यहाँ पर आप देख सकते हो 130 हमने इसमें एड़ किया 70 पे ले थे 200 रुपे यहाँ पर हमारा एड़ हो गया है देन आपको बे करना है अपनी प्रोफाइल पर आकर उसी पोस्ट पर आ जाने है यहाँ पर आपको बूस्ट पोस्ट पर किलिक करने है अब जैसे आप बूस्ट पोस्ट पर किलिक करते हो simply यहाँ पर आपको मिलता है more profile visit अगर आप यह स्लेट करते हो वहाँ पर मैं आपको दिखा रहता message आ रहता ना message करने के लिए अगर आप profile visit select करोगे तो नीचे किलिक करके आपकी profile पर बंदा visit कर पाएगा सेकिन है more website visit अगर आप यह स्लेट कर दोगे न तो अब सीन क्या होगा कि बंदा है न आपकी जो website है आपको देखो edit पर किलिक करने है यहाँ पर आपको अपनी website का इसमें link देदने है edit profile पर किलिक करके आपको यहाँ पर अपनी website का link देदना है जो भी आपको देना है ठीक है अपनी website का link देगे अब आपको button add करने है learn more, shop no, watch no, contact us, book no, sign up इन में से कोई साभी आपको add कर देना है button वही वहाँ पर नीचे 100 होगा ठीक है थर्ड़ है more message यह वही वाला है जो इस बंदे ने अपने post में लगाया हुआ था उसको Instagram पर ही हम message कर पा रहे थे यह first option है second option है आप इसमें अपना business whatsapp add कर सकतो आपके whatsapp पर लोग आप से contact कर पाएगे तो जो उन से भी आपको करना है कर सकतो इसके बाद आप button add कर सकतो आपको पता होगा मेरो को बिल्कुल भी नहीं पता है because आपको पता है आप कौन सी post को boost कर रहो उसमें आपको कौन सी केटागिरी चाहिए second है automatic automatic का मतलब यह है कि कितनी भी ASK person किसी भी केटागिरी के and कोई सी भी audience के आपकी जो post है उनके सामने जाएगी मतलब सभी के सामने आपकी post जाएगी चाहे वो कितनी ASK हो एक केसी audience चाहिए for example आपको YouTube की audience चाहिए या फिर आपको Instagram की audience चाहिए इसके बासlocation आपको स्लेट करना है आपको जो بھی location एड़ करना है for example मैं हूँ मुझाफ नगर से तो यहाँ पर मैंने अपनी location add कर दिया है इस तरह से यहाँ पर आपको second option मिल जाता है local का ठीक है local का मतलब है अगर आप your current location add कर देतो यहाँ पर continue कर दियाना है जैसे आपने इसको on किया then आपने continue किया तो इसके बाद यहाँ पर जो आपके आसपास के मतलब जिस area में आपो जहां से आपकी यह current location है अभी तो आसपास के जो 5 km दूर के लोग है 5 km के अंदर आपकी post जाएगी यहाँ पर आप 1 km भी कर सकतो 1 km के around ही आपकी post देखा जाएगी और यहाँ पर आप जितना distance चाहे इतना कर सकतो 30 टक कर सकतो 1 से 30 टक तो मिजफनगर के अंदर 30 मतलब अभी जो मैं हूँ मिजफनगर से नहीं हूँ अभी current जो है मेरी और कोई सी location है जो कि यह दिखा भी रहा है यहाँ पर ठीक है तो आप अपनी current location भी डाल सकते हो उस address पर ही आपकी जो post है वहीं पर ही दिखा जाएगी अगर आपके girlfriend वेगर है ना भाई उसका address डाल दो गली का ठीक है उसी के गली में उसी की city में वहीं पर दिखा जाएगी सब को और उसको भी दिखा जाएगी आपकी photo तो यहां पर आप यह भी कर सकते हो तो भाई मैंने मुझफनगर select कर लिया है यहां पर हो गया है मुझफनगर हट गया है मैं दोवारा select करता हूं मुझफनगर यहां पर हो गया है select ठीक है then write कर दने इसके बाद आपको interest जो आपको audience चाहिए उसको interest उसमें है भी है नहीं तो केसी audience चाहिए आपको भाई मेरे को जो interest है टेक्निकल में है तो मेरी जो सामने वाली audience है मैं चाह रहा हूं कि उनको भी टेक्निकल में ही interest होने चाहिए वो ही audience मेरे पास आने चाहिए यहाँ पर मैं तो भाई यूटूब की ओडेन चाह रहा हूँ जिन लोगों को यूटूब में इंटरेस्ट है वो मिझे चाह रहे तो यहाँ पर मैं यूटूब ऐसे लिख दूँगा तो यहाँ पर simply मैंने यूटूब स्लेट किया अब देखो यहाँ पर हमें multiple option मिल जाते हैं फर्स्ट मैंने यूटूब लिया अब यहाँ पर आपको facebook facebook की audience चाहिए instagram की audience चाहिए and whatsapp की audience चाहिए facebook messenger मतलब यहाँ पर जितने भी google जो जो audience चाहिए आप उन सब को यहाँ पर slate कर सकतो डिटल मार्किटिंग सब के सामने जाएगी आपकी यह Snapchat audience है तो जितनी भी audience आप चाहो भाई यहाँ पर add कर सकता हो भाई मैंने इतनी सारी कर दी ठीक है इसके बाद आते है एज आप कितनी एज के बंदों को अपनी वीडियो दिखाने चाहते हो भाई जो सबसे ज़्यादे एक्टिव होती है social media पे और audience होती है 18 से 24 के बीच अब भाई आप इससे ज़्यादे एज के बंदों को दिखाने चाहते हो इससे कम में दिखाने चाहते हो भाई यहाँ पर आप कम चाहते हो female को डिखाने चाहते हो female को दिखाने चाहते हो male को ड़ी एंट कर दो इस तरह से भी आप अपनी जो ओडियन से create कर सकतो हूँ यह मैंने अपनी खुद की पर आपको सबसे पहले बजट सेलेट करने है देखो बजट आता है यहां पर एक दिन का जो बजट होता है मतलब 77 से 200 के बीच जो आपकी फोटो है दिखाई जाएगी कहां कहां पर दिखाई जाएगी वो तो मैं आपको आगे बताने वाला हूँ डेमो हमें मिल जाएगा तो यहां पर होता है हमारा बजट अगर आप चाहो तो इसमें 82,960 रुपे का भी कर सकता हो इसमें आपको एक लाक रीच मिलेगी एक लाक लोगों के सामने आपका फोटो जाएगा अब अगर उनको अच्छा लगता है आपका फोटो तो वो लाइक कमेंट सेर भी कर सकते है वो इसमें काउंट नहीं होगा यह आपको खाली रीच देगा इसका काम है सरफ आपकी फोटो उन लोगों तक पहुचाना कहां कहां पर दिखाएगा वो आपको आगे पता चल जाएगा तो यहां पर मैं एक दिन का बजट लेता हूँ 166 रुपे इसके बाद आता है डूरेशन अगर आप रन दिस एड अंटिल आई पॉस इट कर दोगे तो आप इस एड को बन नहीं कर पाओगे जब तक पैसा रहेगा वोलेट में जितना पैसा आपने लगा है जब तक के एड चलता रहेगा और अगर यहां पर आप सेट डूरेशन कर जाते हो तो यहां पर आप एक दिन से लेके 30 दिन तक का एड रन करा सकते हो टोटल एमाउ सकता हूँ देन आपको नेक्स्ट कर देने है अब जैसे आप नेक्स्ट करतो नेक्स्ट करने के बाद यहां पर आपके सामने ऐसा ओप्षन आएगा तो गैस मैंने पैमिट तो एड कर दिया है लेकिन यहां पर यह पैमिट में 70 रुपई दिखा रहा है अपडेट नहीं हो चलिए देखते हैं आगे देखेंगे जो भी होगा ठीक है तो यहां पर मैंने इसमें पैमिट तो एड कर दिया है बट उससे पहले हम देखेंगे प्रिव्यू एड हमारी जो फोटू है कहां कहां पर दिखा जाएगी आपको प्रिव्यू एड पर किलिक कर देने है सबसे प से फोट का एड कैसे चलेगा वह भी मैं आपको दिखा देता हूं स्टोरी कुछ कुछ ऐसा चलेगा यहां पर इस पान्सर्ड लिखाएगा और प्रोफाइल विजित इस तरह से बंदे कर पाएगे प्रोफाइल विजिट करके इस्टोरी में ऐसे दिखाया जाएगा हमारी and explore page में कैसे दिखा जाएगा वो भी आप यहाँ पर देख लीजिए simply guys यहाँ पर आ जाएगा explore page में देखो यहाँ पर sponsored लिखाएगा और profile visit लिखाएगा explore में और सब की आईगी insideों में और यहाँ पर आपका add चलेगा तो इस तरह से explore page में और रिल्स के अंदर कैसे दिखाएगा देखो रिल्स page में जो है आपकी post कुछ ऐसे दिखाएगी view instagram profile पर visit करके वो आपकी profile पर visit कर पाएगे इस तरह से आपकी real section में देखाएगी post then मैं बेक करता हूँ इसके बाद आजता है यहाँ पर aid funds पैमिट यह रहा देखो 70 रुपे दिखा रहा है यार मैंने 200 रुपे aid कर दिया है तब भी 70 रुपे दिखा रहा है आप यहाँ से भी इसमें permit aid कर सकता हो भाई मैंने कर दिया था और आपको कैसे करने है अगर आपने भार से नहीं किया aid funds पे किलिक करने और जैसे आप aid funds पे किलिक करतो simply guys यहाँ पर आप first time आतो तो यहाँ पर guys आपके सामने multiple option आ जाते है debit card आप 3 months no cost credit card MIB कर सकतो and UPI भी कर सकतो Paytm भी कर सकतो net banking भी कर सकतो तो आपको जो भी करने है भाई यहाँ से आप कर सकतो यार मैंने payment aid कर दिया है update नहीं होगा है यहाँ पर मेरा 70 रुपी दिखा रहा है मेरे को बेग जाना पड़ागा लग रहा है आप यहाँ से आप कुछ भी select करके अपना payment aid कर दीजिए payment aid हो जाएगा उसके बाद boost के से करना है बता दूँगा अभी मैं अपना aids यहाँ पर रन कर रहाँगा because मेरे को payment अपडेट करने है finalis मेरा जो payment है वो aid हो गया है अभी यहाँ पर 70 दिखा रहा है यह खुद automatic अपडेट हो जाएगा but boost आपके सामने करके दिखा जाँगा यहाँ पर अभी यह so नहीं कर रहा है ठीक है अब इसके बाद देखो cost कितना आएगा cost समयरे आप जान लिजीए यहाँ पर aid budget जो है 166 रुपे है 166 रुपे में एक दिन हमारा aid चलेगा और कितने views थे मैंने आपको दिखा दिखा देता जितना reach मिनने वाला है इसमें लगएगा GST 29 रुपे 88 पेसे का तो total spend कितना होगा 195.88 पेसे 155.88 यह मानलो 196 रुपे लग जाएगे simply guys आपको देखो जब आप ads run करोगे तो 24 hours यह review में चलेगा और ads run होते रहेगे 24 hours बाद आपको final result मिलेगा simply आपको boost post पर क्लिक करने है और जैसे आप boost post पर क्लिक करते हो अगर आपका permit है तो यह boost हो जाएगा तो finally guys यहाँ पर हमारा जो post है वो boost हो गया है 24 hours हमें wait करने है यह review में चला गया है अब देखो यहाँ पर जैसे ही मैं okay करता हूँ तो boost post की जाएगा यहाँ पर अगर यह boost नहीं होँ तो यहाँ पर boost post ही लिखाएगा और अगर यह चला गया है मतलब boost हो गया है तो यह हट जाएगा यहाँ से मैं wait करके देखता हूँ अभी reference नहीं हो रहा है मेरे को लग रहा है देखो लिखा गया है pending approval फाइनली हमारी जो यह पोस्ट है वो boost हो गया है पेसा लग चुका है 195 रुपे हमने इसमें लगा दिया है जब तक कि यह pending approval रहेगा तो यह boost नहीं होगा और जैसे यह से अट जाएगा तो क्या लिखाएगा currently boost लिखाएगा अभी देखते है हटता है यह नहीं हटता है मैं बेक करता हूँ थोड़ा वेट करना होगा यह अभी यहाँ पर हट जाएगा मैंने reference कर लेता हूँ यहाँ पर simply फिर से मैं ही पर आ जाता हूँ तो देखते है यह हुआ है यह नहीं तो यहाँ पर हमारा जो है यह बूस्ट तो हो चुका है अब हम देखते है कि चल भी रहा है एड्स यह नहीं तो यहाँ पर आपको करना क्या है आपको professional dashboard में जाना है और जैसे आप professional dashboard में आतों तो simply guys यहाँ पर आपको scroll करके यहाँ पर आपको आएगा air tools इस पर आपको click कर देने है तो यहाँ पर आपको पता लगएगा कि आपकी जो post है वो boost हो यह नहीं हो आप देख सकते हो हमारी जो post है वो boost हो चुका है और इसमें 166 रुपे लगा चुके हैं 166 रुपे बट 1955 कट ह अब 24 hours यह क्या होगा यह boost होता रहेगा review में ठीक है तो जितना बूस्ट होगा उतना पैसा कटेगा और जितना पैसा कटेगा यहाँ पर आपको पता लगता रहेगा और वहाँ पर आपके सामने two options थे मैंने बता आता कि एक एड़ आप cancel कर सकते हो एड़ एक एड़ नहीं क क्लिक कर दोगे simply मैंने यहाँ पर view inside पर क्लिक किया तो यहाँ पर आपको नीचे की ओर आना है नीचे की ओर आना है नीचे की ओर आना है देखो इस तरह से लिखाएगा आपकी पोस्ट पर एड़ इस तरह से आप देख सकते हो 24 hours remaining देगा यह आप कहीं और से भी देख सकते ह आप यहाँ पर आपको इतनी अंदर आने की जुरूत नहीं है मैं आपको बताता हूं simply guys आप उसी पोस्ट की देखो यहाँ पर पैंडिंग एप्रूबल आ रहा है अभी लिखावा आपको ठीड़ोट में जाना है देन यहाँ पर यार यह करेंटली बूस्ट अभी स्टार् यहाँ पर आता है देखो साद में वीउसाइट में 2005 को क्लिक करने और जैसे आप यहाँ पर कलिक कर तो तो अब यह नहीं नहीं हुआ है जितना इस पेंड होगा यह पर आपको लिखाएगा और पर si to लिखता आएगा 24 hours का जो status है वो यहाँ पर show कर जाएगा आपको यहाँ पर सब कुछ पता चल जाएगा कि profile widget कितने मिले है and reach कितनी मिले है जो आपने पैसे लगाया सब कुछ result आपके सामने यहाँ पर आ जाएगा post का and अगर आप delete करना चाहो add को आप add को हटाना चाहतो मारे सामने एक option यह था जो add until वाला I think आपके याद आ रहा होगा मैंने बोला था अगर वो select कर दोगे आप add को delete नहीं कर पाओगे मतलब हटा नहीं पाओगे जब तक के पैसा है add चलता रहेगा और second option था set duration हाँ वो अगर वो select कर ले तो तो यहाँ पर आपके हाथ में होता ह है add को delete करना अगर आप delete कर दोगे तो adds हड जाएगा यहाँ पर अगर आपने delete add पे click कर दिया और एसे delete कर दिया यहाँ पर simply delete होते ही आपका जो add है वो बन हो जाएगा आपके पैसे नहीं कटेगे अब आपके पर depend करता है वह आपको delete करना है या adds को चलाना है obviously आप चला हो गई तो यहाँ पर आप result भी देख सकते हो आई होप आप लोग की समझ में सब कुछ आ गया होगा वीडियो को यहीं पर एंड कर देता है वीडियो को like share comment कर देना एंड चैनल को सब्स्क्राब करके बेल आकन को और पेस कर देना ऐसी और वीडियो देखने के लिए